मित्रों नमो नमः। बृहत्रयी समागम चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम थोड़ा मीडियम आवाज़ में बोलेंगे। आप लोग जानते हो कि मैं <clears throat> लगातार वीडियो बनाता आ रहा हूँ, उसमें आपने देखा होगा अभिज्ञान शाकुंतलम, जो मतलब कालिदास के जितने सातों रचनाओं का मैंने एक पर्सनल वीडियो बनाया था ना, उसमें कालिदास के सभी पात्रों के सभी रचनाओं का संकलित किया था। आज हम एक वीडियो फिर बना के लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि ये बार बार संस्कृत साहित्य या रचना से सवाल पूछा जाता है, यानी ये किसकी रचना है, ये किसका, इसका रस क्या है, इसका नायक क्या है, इसकी नायिका क्या है, इसका समय क्या था, आखिर ये किस प्रकार का ग्रंथ है। आज वही वीडियो लेकर आया हूँ। तो आज शुरू करेंगे शिवराज विजयम। शिवराज विजयम पर भी जो मैंने वीडियो पहले बना चुका हूँ, तो आइए बहुत ज़्यादा समय न लेते हुए आप लोगों को मैं बृहत्रयी समागम चैनल में फिर आज वही प्रश्नोत्तरी यानी जो वीडियो जो साहित्य को लेकर आया हूँ। तो ये दिया है, पहली रचना हम लेंगे, पहली रचना लेंगे हम शिवराज विजयम। ये शिवराज विजयम, शिवराज शिवराज विजयम। ये पूछा जाता कि शिवराज विजयम आखिर ये किसकी रचना है। पहला सवाल तो ये हुआ कि शिवराज विजयम किसकी रचना है, तो शिवराज विजयम महाकवि जो अंबिका दत्त व्यास की रचना है। आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये ऑप्शन नंबर तेरह से उठाया उन्हें, तो इसमें दिया शिवराज विजयम किसकी रचना है, तो इसी के नीचे लिखा गया अंबिका दत्त व्यास, यानी शिवराज विजयम अंबिका दत्त व्यास की रचना है। ये किस प्रकार का ग्रंथ है, ये बहुत सवाल पूछा गया था। ये शिवराज विजयम किस प्रकार का ग्रंथ है, तो आप जानते हैं शिवराज विजयम ये ऐतिहासिक उपन्यास के भी नाम से जानते हैं इसको, यानी शिवराज विजयम जो होता है इसको उपन्यास की श्रेणी दी गई। यानी आज शिवराज विजयम में कितने अध्याय क्या है, इस तरह पूछा जाता है ना, तो शिवराज विजयम में बारह निश्वास हैं। शिवराज विजयम का कौन सा रस है, ये पूछा गया था टीजीटी में 2021 में। 2021 में पूछा भी गया था शिवराज विजयम का मुख्य रस क्या है, तो ये आपका होता है वीर रस होता है। फिर शिवराज विजयम का जो आधार ग्रंथ है, जो शिवराज विजयम का आधार ग्रंथ है, वो इतिहास प्रसिद्ध से लिया गया है। शिवराज विजयम के नायक जो होते हैं महा महाराष्ट्र केसरी शिवाजी होते हैं, शिवाजी। इसके बाद प्रमुख पात्र हैं शिवाजी, गौर सिंह, अफजल खान, शाइस्ता खान, यशवंत सिंह।
ये जो शिवराज विजयम में शिवराज विजयम में शिवाजी के जीवन चरित्र का चरिचित्रण किया गया है। इसके बाद अगले रचना पर चलेंगे हम। अभिज्ञान शाकुंतलम किसकी रचना है? सभी लोग जानते हैं महाकवि कालिदास की रचना। अभिज्ञान शाकुंतलम किस प्रकार का ग्रंथ है? तो आप लोग जानते हैं अभिज्ञान शाकुंतलम जो होता है ये नाटक है। अभिज्ञान शाकुंतलम में कितने अंक हैं? सात अंक हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम में किस रस का प्रयोग किया गया है? श्रृंगार रस का प्रयोग किया गया है। और अभिज्ञान शाकुंतलम का जो आधार ग्रंथ होता है ये महाभारत का आदि पर्व कहिए और इसका पद्म पुराण में भी ये कथा मिलती है। इसके बाद जो अभिज्ञान शाकुंतलम का जो महाकवि कालिदास लिखने की जो समय था वो आपका 150 ईसा पूर्व से लगाई 475 ईसा पूर्व के माना जाता है। और अभिज्ञान शाकुंतलम का जो नायक है धीरोदात्त कोटि वाले नायक हैं, क्या बोलते हैं, सॉरी, ये दुष्यंत हैं और शकुंतला हैं। और ये इसके प्रमुख पात्र हैं दुष्यंत, शकुंतला, कर्ण, अनसुईया, प्रियंवदा, दुर्वासा, मेनका, गौतमी, वसुमती, मांडव्य, विदूषक, सारंगरव, सारदत्त, भरत, मारीच, दुर्वासा, गौतमी। यानी इसके अभिज्ञान शाकुंतलम के प्रमुख पात्र ये सर्वोच्च कोटि का ये नाटक माना जाता है। इसके बाद चलेंगे हम लोग विक्रमोर्वशीयम, महाकवि कालिदास की रचना विक्रमोर्वशीयम, ये नाटक के अंतर्गत इसको ट्रोटक कहा जाता है, पाँच अंक हैं। श्रृंगार रस ये ऋग्वेद से इसका आधार ग्रंथ जो होता है ये महाभारत का भी माना जाता है और ऋग्वेद भी माना जाता है। इसमें इसका वही समय होता है पुराना वाला 150 से 475 और इसके नायक है पूर्वा और उर्वशी हैं। इसके प्रमुख पात्र हैं पूर्वा, उर्वशी, इंद्र, इंद्र, कोशी, दैत्य, कुबेर, भरतमुनि, भरतमुनि, औसनरी और वनवासिनी स्त्री, कुमार, उर्वशी, पुत्र नारद। ये गर्भ नाटक योजना इसका विशेष है कि गर्भ नाटक योजना इसमें और वियोग श्रृंगार का अधिक वर्णन किया गया है। फिर इसके बाद चलेंगे एक कालिदास की फिर एक रचना है मालविकाग्निमित्रम। ये पूछा भी गया था कि मालविकाग्निमित्रम किसकी रचना है, तो ये भी महाकवि कालिदास का ही नाट, नाटक है जो पांच अंकों में विभाजित है। इसका भी रस श्रृंगार रस है और इसका आधार ग्रंथ जो इतिहास से लिया गया, इतिहास प्रसिद्ध के भी नाम से इसको जानते हैं, जिसको और इतिहास प्रसिद्ध कहते हैं। इसका भी समय वही 150 से 475 ईसा पूर्व माना जाता है। इसके नायक हैं अग्निमित्र और मालविका। और इसके प्रमुख पात्र हैं अग्निमित्र, मालविका, गणदास, इरावती, वसुमित्र, माधव सेन। और कथा वस्तु की दृष्टि से इसका विशेष अवतरण ये नाटक के अंतर्गत आता है, एक नाटिका जिसको कहते हैं, तो नाटिका के अंतर्गत भी आता है। मित्रों, आप लोगों से छोटे बड़े इस तरह का सवाल पूछा जाता है सब ये एक रचना फिर आई कि स्वप्नवासो दत्तम, यानी स्वप्नवासो दत्तम किसकी रचना है? तो महाकवि भास का नाम जानते हैं ना, जो तेरह, इनके तेरह नाटक मिलते हैं, यानी स्वप्नवासो दत्तम महाकवि भास की रचना है। ये किस प्रकार का ग्रंथ होता है? तो ये भी नाटक के श्रेणी में ही रखा जाता है। नाटक है, इसमें छह अंक है। इसका जो रस होता है श्रृंगार रस, और ये भी इतिहास, इसका आधार ग्रंथ जो होता है इतिहास प्रसिद्ध माना जाता है। इसका जो समय था का ना ये स्वप्न वासवदत्तम का, ये चार सौ ईसा, चार सौ ईसा से लेकर पाँच सौ ईसा पूर्व इसका माना जाता है। और इसके नायक जो होते हैं आपका वही है आपका ये उदयन और वासवदत्ता इसकी नायिका ना, नायिका हैं। इसके प्रमुख पात्र हैं उदयन, वासवदत्ता, पद्मावती, योगंधरायण, रुमण्यवान, वसंतक है जो विदूषक का काम करता है, वसुंधरा अवा। इसका विशेष अवतरण एक नदी की योजना का अभाव इसमें। फिर इसके बाद चलेंगे, एक रचना लिया जाएगा जो बहुत ही बार परीक्षाओं में आया भी है कि ये मृच्छकटिकम कहाँ गया, मृच्छकटिकम ये किसकी रचना है? तो आप लोग जानते हैं कि महाकवि शूद्रक के जो नाटक का सबसे बड़ा भाग होता है, ये पूछा गया कि शुद्ध ये जो मृच्छकटिकम है ये किस प्रकार, ये किस प्रकार का ग्रंथ है? तो ये प्रकरण ग्रंथ होता है जो ये दस अंकों में लिखा जाता है। पूछा भी गया था कि मृच्छकटिकम एक ऐसा ग्रंथ है, तो ये प्रकरण ग्रंथ, इसमें भी क्या है, दस अंक है, दस अंक का प्रयोग किया गया है। अब इसके बाद चलेंगे जो श्रृंग मृच्छकटिकम होता है, इसका मुख्य रस आपका ये श्रृंगार रस होता है और इसका जो आधार ग्रंथ है इतिहास प्रसिद्ध या कल्पना प्रसिद्ध, यानी कल्पना की कृति की गई है। इसका समय है पहली शताब्दी या पांचवी शताब्दी मानी जाती है। इसका जो मेन नायक ये आया भी था परीक्षाओं में कि आपका मृच्छकटिकम का नायक और नायिका कौन थे, तो इसका नायक चारुदत्त था और इसकी जो नायिका है बसंत सेना है। इसके प्रमुख कुछ पात्र हैं चारुदत्त, वसंत सेना, मैत्रेय, विदूषक, सकार, शार्विलक, मदनिका, कर्णपूरक, वंदक। यह एक सामाजिक रूपक है। मित्रों ये जो रचना मैं बता रहा हूँ ये TGT, PGT, GICLT सब में पूछा गया है। इसको एक बार जरूर देखें। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि बृहत्रयी समागम् चैनल को और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिए ताकि मुझे ये एहसास हो जाए कि मेरे चैनल को आप लोग फॉलो करते हैं। एक रचना और लाया हूँ कि मुद्रा राक्षस किसकी रचना है। मुद्रा राक्षस आप लोग जानते हैं विशाखदत्त की रचना है और ये किस प्रकार का ग्रंथ है, ये नाटक है, इसमें भी सात अंक हैं और इसका मुख्य रस वीर रस है। इसका जो आधार ग्रंथ होता है ये विष्णु पुराण से लिया गया है। और इसका जो ये मुद्रा राक्षस का जो समय था लिखने का, ये 300 से 400 ईसा पूर्व है। और इसका जो नायक हैं, ये कई बार भी आया भी था कि मुद्रा राक्षस का जो नायक है वो चाणक्य हैं, चाणक्य है। और इसके कुछ प्रमुख पात्र हैं, चाणक्य हैं, नंद हैं, राक्षस हैं, चंद्रगुप्त है, मलय केतु है, क्षपणक हैं और नंदन दास हैं, सक, सकट दास हैं, सिद्धार्थक है, कर्भक है। इसका विशेष अवतरण ये कि ये राजनैतिक छल कपट से पूर्ण नाटक है, विदूषक एवं नायिका रहित, इसमें यानी नायक न, न कोई नायिका रहती है। इसके बाद उत्तर रामचरितम, सभी लोग जानते हैं उत्तर रामचरितम भी एक प्रकार का नाटक ही, ये महाकवि भवभूत की रचना है। यानी उत्तर रामचरितम किसकी रचना है, तो ये महाकवि आपने लिखा होगा, आपने इसमें दिया है आपका, ये भवभूति, ये भवभूति की रचना है, नाटक है उत्तर रामचरितम। ये उत्तर रामचरितम में कितने अंक हैं, ये सात अंक हैं। इसका जो मुख्य रस है करुण रस है, इसका आधार ग्रंथ रामायण का उत्तरार्ध भाग से लिया गया है। फिर उत्तर रामचरितम का जो ये समय होता है लिखने का, महाकवि भवभूति लिखते हैं 650 ईसा पूर्व से लेकर 750 ईसा पूर्व। उत्तर रामचरितम के नायक हैं श्री राम और सीता हैं। इसके कुछ प्रमुख पात्र हैं, इसमें कुछ प्रमुख पात्र दिए हैं कि श्री राम, सीता, लवकुश, वाल्मीकि, चंद्रकेतु जो लक्ष्मण के लड़के चंद्रकेतु, आत्रेय, तमसा, मुर, तमसा, मुरला, बासंती, इसमें तमाम और पात्र हैं इसका जो नाम न होने कारण। और इसमें शंभुक इस ऐसे ऋषियों का भी वर्णन किया गया है। इसकी विशेष अवतरण कि यह गर्भ नाटक एवं चित्र विधि की योजना विदूषक रहित रचना मानी जाती है। इसके बाद महावीर चरितम, ये पूछा जाए कि महावीर चरितम किसकी रचना थी, ये भी महाकवि भवभूति का नाटक है। इसमें भी सात अंक है और ये वीर रस है। इसका जो महावीर चरितम का मुख्य रस वीर रस है और ये भी इसका आधार ग्रंथ जो होता है रामायण से ही लिया गया है। फिर इसके बाद ये जो महावीर चरितम का जो समय माना गया था, ये महावीर चरितम का समय जो आपका होता है ये आपका 650 से 750 ईसा पूर्व। इसके महावीर चरितम के भी नायक आपके राम हैं और सीता हैं। इसके बाद और इसका जो कुछ प्रमुख पात्र हैं, इसके प्रमुख पात्र हैं आपके ये राम, सीता, दशरथ, कौशल्या, कैकेयी, जनक, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, रावण, शूर्पणखा, विश्वामित्र और उर्मिला हैं। मित्रों, इसका कुछ विशेष अवतरण ये कि ये विदूषक रहित यानी कि इसमें विदूषक का सर्वथा अभाव है। राम का महावीर के रूप में वर्णन किया गया है, यानी भगवान राम का महावीर के रूप में इसका वर्णन किया गया है।
फिर इसके बाद चलेंगे अगले रचने पर कि मालती माधवम, वाह क्या बात, ये पूछा गया था कि मालती मा, मा, मालती माधवम में कितने अंक हैं। तो आपको अगर नहीं भी आ रहा तो एक ट्रिक मैं बता दे रहा हूँ कि मालती माधवम महाकवि भवभूति की रचना है और ये किस प्रकार का ग्रंथ है, तो नाटक का बड़ा वाला जो भाग होता है प्रकरण ग्रंथ के अंतर्गत, यानी ये भी प्रकरण ग्रंथ का ही उदाहरण है। ये पूछा गया था कि मालती माधवम किसकी रचना, अगर आपको नहीं आ रहा ना तो ऐसे का नाम मालती मारी एक झापड़ माधव को, माधव मारा मालती को एक झापड़। तो आप लोग जानते हैं कि हाथ के पंजे में पांच पांच अंगुलियां होती है ना, तो पाँच दूनी दस, यानी मालती माधव में आपका यही आपका दस अंक होते हैं। ये कई इसमें इसका मुख्य रस क्या हो सकता है, श्रृंगार रस। और इसका जो आपका आधार ग्रंथ होता है ये कवि कवि की कल्पना की गई कल्पना प्रसूत नाटक है ये। फिर इसके बाद इसका जो समय था 650 से 750 पूर्व। इसके नायक है माधव और उसकी नायिका है मालती। इसके कुछ विशेष पात्र माधव, मालती, कलहंस नंदन और मकर नंदक और सौधान सौदामिनी और यंतिका यंतिका। और इसके इसमें विदूषक रचना, ये विदूषक रहित, यानी इसमें भी क्या होता है कि विदूषक का सर्वथा अभाव रहता है, इसमें भी विदूषक नहीं है। फिर इसके अगले रचने पर चलेंगे, वेणी संहारम, वाह ये भी आया था सवाल न कि वेणी संहारम किसकी रचना है, तो महा ये महाकवि जो भट्ट नारायण होते हैं, इसको लिख दे रहा हूँ, ये भट्ट नारायण यानी भट्ट नारायण, इसके महाकवि जो यानी कि वेणी संहारम के रचनाकार हैं भट्ट नारायण, भट्ट नारायण है। और इसका ये पूछा है कि ये किस प्रकार का ग्रंथ है, तो ये भी एक नाटक होता है, इसमें भी छह अंक है, वीर रस है और ये महाभारत से लिया गया है। इसका जो समय था आठवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना गया है, यानी इसका समय था आठवीं शताब्दी का उत्तरार्ध। इसके नायक जो होते हैं भीम और द्रौपदी होती हैं। और इसका जो कुछ प्रमुख पात्र हैं भीम, द्रौपदी, युधिष्ठिर, अर्जुन, कृष्ण, भानुमति, द्रोण, कर्ण, अश्वत्थामा, जयद्रथ, दुर्योधन, धृतराष्ट्र, गंधारी। नाटक का उद्देश्य द्रौपदी का जो वेणी संहारम, यानी कि जो इसमें आप जो यानी द्रौपदी के केशों का खुलना, उसी को बांधना था, यही इसका कहानी इसमें आई है। मित्रों इसके बाद अगले रचना पर चलेंगे आप लोग को, हम अगले रचना पर चलेंगे। इसमें दिया है, रुक जाइए एक मिनट, एक मिनट थोड़ा सा माफ करिएगा। हाँ, अब इसके अगले अगले रचना पर चलेंगे हम लोग।
ये थोड़ा ऐसे लग जाओ फ्रंट। हम्म। ओहो, परेशान कर दिया। हम्म। इसके बाद चलेंगे अब फिर अगली जो रचना होती है आप लोगों के लिए आई है, इसको जूम करने दो तब पकड़ में आएगा, ऐसे नहीं सही है। हाँ, रत्न, ये पूछा जाए कि रत्नावली किसकी रचना है? ये रत्नावली किसकी थी? महाकवि हर्ष, जो हर्षवर्धन होते हैं उन्हीं की रचना है रत्नावली। ये पूछा जाए कि रत्नावली किसकी रचना है, तो हर्षवर्धन की रचना। ये किस प्रकार का ग्रंथ है? नाटक का छोटा वाला जो पार्ट होता है इसको नाटिका कहते हैं। इसमें चार अंक हैं और इसका जो अंगी रस होता है श्रृंगार रस होता है। ये इसका आधार ग्रंथ इतिहास प्रसिद्ध या कल्पना प्रसिद्ध, यानी एक कवि की कल्पना किया गया है। और इसका जो समय था सातवीं शताब्दी का पूर्वार्ध, यानी इसका समय था सातवीं शताब्दी का पूर्वार्ध। इसके नायक हैं उदयन, रत्नावली, सागरिका। इसके कुछ प्रमुख पात्र हैं उदयन, सागरिका, विदूषक, बसंतक, वासवदत्ता, यौगंधरायण, सुसंगता और वसुंधरा। इसका, इसके कुछ विशेष विवरण भी मिलते हैं। नायक धीर ललित है तथा नायिका मुग्धा है। इस अगले रचना आप चलेंगे प्रियदर्शिका, ये भी आप जानते हैं कि नागानंद प्रियदर्शिका रत्नावली, ये महाकवि हर्षवर्धन की रचना है ना। प्रियदर्शिका हर्षवर्धन की रचना, ये भी नाटिका है जो चार अंकों का नाटक है। इसमें भी श्रृंगार रस का वर्णन किया गया है। एक एक किस प्रकार इसका आधार ग्रंथ क्या है, तो ये कल्पना प्रसूत है, यानी कल्पना यानी कवि की कल्पना की गई है। और इसका समय था सातवीं शताब्दी। और इसके जो नायक और नायिका होते हैं वत्स हैं, और इसके बाद अरण्यका, यानी इसके नायक और नायिका वत्स और अरण्यका है। इसके कुछ विशेष पात्र वत्स हैं, अरण्यका है, दृढ़ वर्मा है, प्रियदर्शिका है, वासवदत्ता है। इसके बाद इसका जो कुछ विवरण, कुछ विशेष विवरण मिलते हैं, नायक धीर ललित तथा नायिका मुग्धा है इसके। इसके बाद और इसके अगले रचना पर चलेंगे हम लोग। नागानंद, नागानंद तो आप लोग जानते हैं, तीनों रचना ये महाकवि हर्षवर्धन की रचना है, ये भी नाटक है, पांच अंक हैं, वीर रस हैं। थोड़ा जल्दी चलेंगे। कथा सरित सागर और, और कथा सरित सागर से इसका आधार ग्रंथ लिया गया है, बारहवां भाग इसका कथा सरित सागर इसका आधार ग्रंथ माना गया है। ये सातवीं शताब्दी का पूर्वार्ध। और इसके जो नायक हैं, इसके नायक हैं आपका जीमूत वाहन और मलय, मलयवती, मलयवती इसकी नायिका हैं। अब इसके कुछ प्रमुख पात्र हैं जीमुत, जीमू केतु अत्रेय, जीमूत वाहन, मलयती, मलयवती देवी, गौरी संन्यासी, मित्रवसु, सर्प माता, गरुड़, शंखचूर्ण सर्प। बुद्ध के आहन यानी बुद्ध के आहन के रूप नंदी से प्रारंभ किया गया भरतवाक, इसमें अब विशेष वर्णन मिलता है। इसके बाद चलेंगे रघु रघुवंशम जीव न्याय तीर्थ, यानी रघुवंशम ये दोबारा एक रचना और आई है। ये रघुवंशम ये किसकी रचना है? तो जीव न्याय तीर्थ की रचना। ये भी एक नाटक होता है, छह अंक का नाटक है। ये बहुत कम ही लोग जानते हैं। और इसका जो रस होता है ये श्रृंगार रस है और रघुवंश के कालिदास से इसका आधार ग्रंथ माना गया जो है कि यानी कि जो महाकवि कालिदास की रचना और रघुवंश महाकाव्यम से इसका आधार ग्रंथ लेकर इसको बनाया गया है। ये इसका जो समय था अठारह सौ चौरानवे, यानी आधुनिक ज़माने की रचना है, यानी ये आधुनिक ज़माने की रचना और इसके नायक राम और सीता हैं। इसके और जो इसके प्रमुख पात्र हैं कालिदास कृत रघुवंश महाकाव्यम के सभी पात्र हैं। इसके कुछ विशेष है कि प्र, प्राण प्रण वा परिजात प्रकाशित कालिदास समारोह के में अभिनीत किया गया था। कुमार संभवम, देखो ये सब यानी दोबारा लिखा है, कालिदास का नकल गया। कुमार संभवम ये किसका, ये भी देखिए ये जो है जीव न्याय तीर्थ जो व्यक्ति हैं ये इसके कवि होते हैं। यानी कुमार संभवम किसकी रचना है, जीव न्याय तीर्थ की है। और इसके ये कैसा नाटक, ये नाटक वो महाकाव्य था, यहाँ नाटक बना गया है। इसमें पांच अंक है, श्रृंगार रस है। इसके बाद जो है ये कालिदास कुमार संभवम, इसका आधार ग्रंथ जो होता है कालिदास के कुमार संभवम से लिया गया। अठारह सौ चौरानवे इसका समय है। और इसके जो नायक और नायिका होते हैं आपका ये शिव और पार्वती हैं। इसके प्रमुख पात्र हैं कालिदास कृत कुमार संभवम सभी पात्र हैं। और ये इसका विशेष है ये प्रवर्ण प्रणवर्ण परिजात में प्रकाशिका कालिदास, यानी कालिदास के समारोह में इसका इनमें वर्णन किया गया है। कालिदास की प्रशंसा में ही ये नाटक बनाया गया है। कर्पूर मंजरी, ये आया कितनी बार पूछा है, कर्पूर मंजरी किसकी रचना है? तो ये राजशेखर की रचना है। मित्रों कर्पूर मंजरी किसकी रचना है? ये राजशेखर की, यानी राजशेखर की ये रचना है। ये कैसा है, यानी नाटक है, महाकाव्य तो क्या है, तो जानते हैं कि इसको सट्टक कहते हैं, सट्टक कहते हैं। ये सट्टक है। इसमें जो कितने अंक है, तो जीवनिका में आधारित ये चार जीवनिका है, श्रृंगार रस है, कल्पना प्रसूत नाटक है। और 880 से और 920 ये इसका समय माना गया था। और इसके जो नायक और नायिका चंद्रपाल और कर्पूर मंजरी इसके नायक और नायिका हैं, चंद्रपाल और कर्पूर मंजरी। इसके प्रमुख पात्र चंद्रपाल, कर्पूर मंजरी, विदूषक, रत्नचंड, बीछड़ा बीछड़ा, कांचन चंड, प्रतिहारी सागरिका। इसके नायक, इसके कुछ विशेष विवरण है कि नायक धीर ललित, नायिका मुग्धा, यह दोषपूर्ण कृति है।
अब इसके बाद एक राष्ट्र काटा प्रसन्न राघवम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये कई बार आया था ना, यानी प्रसन्न राघवम, इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिए। ये प्रसन्न राघव में महाकवि जयदेव की रचना है, यानी ये जयदेव की रचना है। और किस प्रकार का ग्रंथ है, ये भी एक प्रकार का नाटक है, नाटक है, सात अंक हैं, वीर रस है और रामायण से इसका आधार ग्रंथ लिया गया है। इसके बाद इसका समय था जो ये प्रसन्न राघवम का, ये तेरहवीं शताब्दी से लिया गया था। राम और सीता इसके नायिका हैं, इसके प्रमुख पात्र राम सीता जनक, यानी यानी अयोध्या के सभी पात्र इसी में आए, राम सीता जनक और रावण, विश्वामित्र, लक्ष्मण, परशुराम, गंगा, यमुना, दशरथ, हनुमान, विभीषण, सुग्रीव। इसके कुछ विशेष अवतरण की गीता, गीत गोविंदकार जयदेव एक हजार, एक हजार से भी भिन्न इसको माना है, यानी गीत गोविंद का भी इस पे कुछ असर पड़ता है। फिर इसके बाद चलेंगे रचना पर, प्रबोध चंद्रोदय। प्रबोध किसकी रचना है? ये प्रबोध चंद, प्रबोध जो होती है चंद्रयम की रचना है। ये नाटक का प्रतीकात्मक रूप है, छह अंक है, शांत रस का प्रयोग किया गया इसमें। और इसकी जो आधार ग्रंथ है कल्पना पुरुष, यानी कल्पना कवि की कृति ग्यारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध माना गया है। इसके नायक हैं प्रबोध चंद्र, इसके नायक भी होते हैं, इसके कुछ पात्र हैं। ये पात्र इसमें ये होते हैं आपके मंद, मोह, विवेक, काम, क्रोध, लोभ, हिस्सा, सम, दम, उपनिषद, सरस्वती, वैराग, विद्या, प्रबोध चंद्र। इसके कुछ विशिष्ट विवरण प्रसिद्ध प्रतीक नाटक हैं। फिर इसके बाद आया है क्या, रुक जाओ इसको जूम करने, शरीर पुत्र प्रकरण। हाँ, सारी पुत्र प्रकरण ये किसका रचना है? तो आप लोग जानते हैं अश्वघोष की रचना है। और ये किस प्रकार का ग्रंथ है? ये भी प्रकरण ग्रंथ है और इसमें नौ अंक हैं। इसका जो रस होता है शांत रस होता है। ये इसका जो आधार ग्रंथ होता है ये इतिहास प्रसिद्ध है, यानी इतिहास लिया गया अठहत्तर ईडी में इसको लिखा गया था। इसके जो नायक हैं सरी सारी पुत्र हैं, सारी पुत्र हैं। इसके प्रमुख पात्र बुद्ध बुद्ध हैं, मौदगत्यायन हैं, सारिपुत्र हैं, बुद्धि हैं, कीर्ति हैं, धृति इत्यादि अमूर्त कल्पनाएं हैं। इसका विशेष विवरण ये होता है ना कि बौद्ध दीक्षा का वर्णन किया गया था इसमें। इसके बाद एक रचना और लेंगे आज, अनंग राघवम। अनंग राघवन प्रसन्न राघवम ये पूछा गया था ना, अनंग राघवम किसकी रचना है? तो महाकवि आप लोग जानते हैं कि ये मुरारी की रचना है। एक ऐसा ये नाटक है, सात, सात अंक है इसमें। और इसके बाद जो आपका इसमें श्रृंगार रस है और रामायण से इसका आधार ग्रंथ लिया गया है। इसका जो समय था आठ सौ ईसा पूर्व का उत्तरार्ध और इसकी जो नायिका है राम और सीता हैं। इसके बाद रामायण के सभी पात्र इसमें आ जाएंगे। इसके कुछ विशेष विवरण की यज्ञ की रक्षा के लिए विश्व, यानी इसमें ये कहा गया है ना, यज्ञ की रक्षा के लिए विश्वामित्र द्वारा राम लक्ष्मण का दशरथ से मांगना था राम का राज्याभिषेक करना। मित्रों, ये रचना जितना आज आप लोगों को मैं बताया ना, ये किसी न किसी एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसको बढ़िया से एक बार वीडियो को देख लीजिएगा, इसके बाद लाइक कमेंट जरूर करिएगा, इसके बाद सब्सक्राइब यानी इसको शेयर करिएगा। बृहत्रयी चैनल में आप लोगों का स्वागत है, अभिनंदन है, वंदन है। मित्रों, आज बस आज के लिए इतने ही रहने दीजिए मित्रों, नमो नमः।